सतगुरु की साजी निवाजी प्यारी साध संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. भक्ति है प्रसाद गुरु का, भक्ति रब का नजराना है। हे प्रभु निरंकार दातार, आपने आज का दिन दिखाया, आपका धन्यवाद है। भोजन दिया, इसके लिए आपका धन्यवाद है। सुंदर परिवार दिया, इसके लिए आपके आभारी हैं। आपने संसार में इतनी चीज़ें हमारे लिए बनाई, इन सब के लिए आपका हर पल शुक्र गुजार करते हैं, धन्यवाद करते हैं। हे ईश्वर, आपने मुझे मानव का तन दिया, इसके लिए आपका धन्यवाद। सत्संग प्रदान किया, इसके लिए आपका धन्यवाद। तेरी राह पर चलने की जो मन में श्रद्धा जगी है, यह तेरा मेरे ऊपर एहसान है। मेरी श्रद्धा कभी टूटे नहीं, आपका आशीर्वाद हमेशा बना रहे। जब तक इस संसार में रहूं, आपकी बनकर रहूं। जहां नेगेटिव थॉट्स हमारे दुख का कारण बनते हैं, यानी कि गलत सोच हमारे दुख का कारण बनती है, वहीं अच्छी सोच हमारे जीवन में खुशियां भर देती है। कहते हैं कि शासकीय सेवा से रिटायर होने के बाद एक फ्रेंड से जब भी कोई पूछता कि अरोड़ा जी कैसे हो, तो उनका यही उत्तर होता, कल से बेहतर, यानी कि कल से अच्छा हूँ। एक दिन किसी ने मजाक में पूछ लिया कल कैसे थे, तो उन्होंने उसी अंदाज में उत्तर दिया, परसों से भी बेहतर। ये उत्तर जिंदा दिली का प्रतीक है, एक अच्छी सोच है। हम सबको डेली आत्मविश्लेषण करते रहना चाहिए, जिससे हम अनेक बीमारियों से बच सकते हैं और जीवन की ऊंचाइयों को छू सकते हैं। मन में कभी बुरे विचार मत लाओ, मन बड़े भयंकर दुष्परिणाम पैदा करता है। मानव अपने विचारों की उपज मात्र है, वह जैसा सोचता है उसके कर्म भी उसी रूप में होने लगते हैं। मानव जो सोचता है वैसा ही हो जाता है। इसलिए अगर हम अच्छा सोचेंगे तो अच्छा ही रिजल्ट हमारे सामने आएगा। स्वाति नक्षत्र की बूंद जब केले पर पड़ती है तो कपूर बन जाती है, जब सीप पर पड़ती है तो मोती बन जाती है, और जब काले सांप के मुख में पड़ती है तो जहर बन जाती है। इसी प्रकार व्यक्ति मानव जैसे संगत में बैठता है वैसा ही बन जाता है। भक्ति स्वयं को संवारने की कला है, दूसरों को नहीं। स्वयं को सुधारने के लिए पहला कदम है आत्मचिंतन, आत्म अवलोकन, आत्म विश्लेषण। इसलिए हमें सतगुरु कदम कदम पर यही शिक्षाएं दे रहे हैं और यही समझा रहे हैं कि हम शिकवे से शुक्राने में आए। हर पल जो भी समय बीत रहा है हम इसका शुक्राना करते चले जाएं और कभी भी हम गिले शिकवे ना करें। और हमने अपने अपनी तरफ देखना है, हमने अपने आप को सुधारना है। जब हम अपने आप को सुधारेंगे तो सारा संसार अपने आप ही सुधरा हुआ नजर आएगा। ऐसे ही कहते हैं, एक स्थान पर नित्य डेली सत्संग प्रवचन हुआ करता था। सभी वक्ताओं का अच्छे से अच्छा सुविचार हुआ करता था। प्रवचन के बाद नारा लगवाया जाता, सभी लोग नारा लगाते, हम बदलेंगे युग बदलेगा, हम सुधरेंगे युग सुधरेगा। इन नारों की बार बार डेली बार बार इन इन नारों की डेली प्रैक्टिस कराई जाती। इसके बाद सभी लोग अपने घर चले जाते, अपनी अपनी डेली रूटीन में बिजी हो जाते। डेली सत्संग में जाने वालों में एक दूध बेचने वाला भी था। वह दूध देने जाता तो एक पानी वाले नल पर पहुंचकर पानी मिलाया करता, दूध में पानी मिलाया करता। यह काम मोहल्ले वाले भी देखा करते और यह भी देखते कि यह व्यक्ति नारा लगाने वालों में सबसे आगे हुआ करता था। एक दिन वह दूध में पानी मिला रहा था, तभी मोहल्ले के कुछ लोग वहां आ पहुंचे और उस दूध वाले से कहा, अरे दूध वाले भैया, आप डेली नारा लगाते हो, हम बदलेंगे युग बदलेगा, हम सुधरेंगे युग सुधरेगा, आखिर आप कब सुधरोगे, कब बदलोगे? इसी प्रकार एक और व्यक्ति चोरी के काम में लगा हुआ था। चोरी करना उसका काम था, जो डेली सत्संग में जाया करता, नारा लगाया करता, किंतु एक दिन वह पकड़ा गया। पकड़ने वालों में वह भी लोग थे जो सत्संग में जाया करते और उसे अच्छी तरह जानते। लोगों ने उससे कहा, आखिर भाई तुम कब सुधरोगे? यहाँ यह बात इम्पोर्टेंट है कि हम किसी विचारधारा या सिद्धांत के नारे लगाने की फॉर्मेलिटी निभाने तक ही सीमित रहते हैं, उसको अमल में लाने की सोच नहीं बनाते। इसलिए न युग बदल रहा है और ना ही हम सुधर रहे हैं। जबकि Satguru mata Sudiksha जी महाराज ने हमेशा कर्म पर विशेष जोर दिया है। कर्म बदल गया तो मानो कि व्यक्ति बदल गया। युग बदला हो या भले ही ना बदला हो, लेकिन जिस व्यक्ति का कर्म बदल गया वह अवश्य बदल गया, उसका अड़ोस पड़ोस भी बदल गया। वरना तो संत तुलसीदास जी ने भी यही कहा है कि दूसरों को उपदेश देने से अच्छा यही है कि हम अपने आप को सुधारें। दूसरों को उपदेश देना बहुत आसान है, लेकिन उस पर चलना बहुत मुश्किल है। जो उस उपदेश पर, उस शिक्षा पर चल पड़ते हैं, सही मायनों में वही संत भगत होते हैं। तो कहते भी हैं, कर्म जिसका बोलता है सच्चा वो प्रचारक है, जो स्वयं को ही सुधारे सच्चा वो सुधारक है। हर मानव अपने मूल की पहचान करे। तो यहाँ पर कर्म के बारे में सतगुरु माता जी कह रहे हैं कि जब हम सत्संग में आते हैं तो हम सत्संग में एक मन एक चित्त होकर संतों महापुरुषों के प्रवचनों को सुने और सुन को सुनकर उन्हें कर्म रूप में भी ढालें, और जो भी शब्द हम बोलते हैं या सुनते हैं उसको कर्म रूप में ढालेंगे, तभी हमारे ज्ञान लेने का फायदा है। ज्ञान कर्म में ढल जाए तो जीवन का श्रृंगार बने, तभी जीवन की सुंदरता बनती है। बोलने को सुनने को जितना मर्जी बोलते रहो सुनते रहो, लेकिन कीमत तभी है जब उसको हम अमली जामा पहनाते हैं। हर मानव अपने मूल की पहचान करे। यह संसार निरंकार ने बनाया है, जो अनेकता में एकता का सुंदर रूप है। सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज ने हमें अपने प्रवचनों द्वारा समझाया है, संसार में अलग-अलग प्रकार के लोग हैं, लेकिन यही भिन्नता जब नफरत और फूट का कारण बनती है तो मानव जाति के लिए घातक हो जाती है। जब सब एक ही निरंकार प्रभु की संतान है तो कोई भेदभाव की बात हो ही नहीं सकती। इसलिए संतों का संग कल्याणकारी होता है, क्योंकि संत ही इंसान को सही रास्ता दिखाते हैं। संत ही कोशिश करते हैं कि सभी को सच्चाई की रोशनी मिले, सब हर एक में इस निरंकार का रूप देखें, सब एक साथ मिल बैठकर निरंकार का सिमरन करें। मिट्टी को जब हवा का संग मिलता है तब वह आकाश की ऊंचाइयां हासिल करती है। इसी तरह मानव को जब संतों का संग मिलता है तो मानव अपने मूल की पहचान कर अपने जीवन के लक्ष्य को प्राप्त करता है और उसके जीवन में उजाला आ जाता है। निरंकार सभी पर कृपा करे, संसार का हर इंसान अपने मूल की पहचान करके अपने जीवन को सफल करे। हाँ संगत जी, दासी आदरणीय राजमामी जी के भी विचार आप जी के चरणों में रखने जा रही है। आदरणीय राजमामी जी ने अपने विचारों में बताया कि सादा जीवन सुंदर जीवन, भगत का जीवन सादगी वाला होता है। उसके अंदर जो बात होती है वह मुख से भी उसी बात का ही उच्चारण करता है। वह सुख सुविधाओं का उपभोग भी करता है तो त्याग भाव से। सुखों के पीछे जीवन भर भागने वाला भगत नहीं कहलाता। वह व्यर्थ के आडंबरों में नहीं पड़ता, बल्कि अपने सतगुरु के एक एक वचन पर स्वयं को न्यौछावर करता हुआ जीवन में आगे बढ़ता जाता है। भगत अपने सतगुरु को प्रकट करता है, वह स्वयं को प्रकट करने के मिथ्या जाल में नहीं फंसता।
जैसे जैसे भगत अपने सतगुरु को प्रकट करने का यत्न अपने वचन व कर्म द्वारा करता है, वैसे ही सतगुरु उसका नाम सारे संसार में रोशन कर देता है। ऐसे ही एक परम भगत थे आदरणीय महात्मा बापा रामचंद्र जी कपूरथला वाले, जो गुरु धर पर भक्ति भरा जीवन जी कर गए। उनका खान पान और पहरावा बिल्कुल सादगी वाला था। वे हर समय एक ही बात कहते थे कि गुरु दर पर जितना दे सकते हो दे दो, वहां से कभी कोई फायदा उठाने का लालच मन में न रखना। जैसे संतों ने कहा भी है कि हम ना सोचे हमें क्या मिला है, हम ये सोचे किया क्या है अर्पण। जो व्यक्ति गुरु दर से लाभ लेना चाहते हैं उसका उपाय स्वयं सतगुरु ही बता देते हैं कि खान पान पहरावा सब सादगी वाला हो, लेकिन जीवन भक्ति से भरपूर हो। इंसान की शोभा वस्त्रों या बाहरी प्रसाधनों से होती है, ऐसी सोच भक्तों में किसी युग में नहीं रही है। गुरु की कृपा से सच्चा भगत इन बातों से सहज ही ऊपर उठ जाता है। यहाँ पर फिर कुछ पाने के बजाय गुरु को क्या अर्पण किया जाए, यही भाव प्रभावी रहता है। भक्ति में सतगुरु की बातों पर निष्ठापूर्वक चलना सबसे अधिक इम्पोर्टेंट होता है, महत्वपूर्ण होता है। सतगुरु की बातें बहुत सरल सी होती हैं, जैसे कि सेवा, सिमरन, सत्संग करना, मन वचन कर्म से गुरुमत को अपना कर चलना, मनमत को पीछे रखना, गुरुमत को आगे रखना। ये बातें सरल सी बातें हैं जिन्हें अपनाकर गुरसिख ऊंचाइयों को छूता है। आदरणीय महात्मा बापा रामचंद्र जी हमेशा परिवार और संगतों में यही बात समझाते थे कि सेवा, सिमरन, सत्संग करते रहो और ईमानदारी के रास्ते पर चलते रहो, तो आपको दुनिया में किसी भी चीज़ की कमी नहीं आएगी। निरंकार सच्चा पातशाह आपके सारे काम बहुत सुंदर ढंग से पूरे करेगा। और ईमानदार बन के रहना है, निरंकार की रजा में रहना है। जो निरंकार की रजा में रहते हैं वही हमेशा आनंद में जीवन जीते हैं। भगत के आनंद का अनुमान उसकी बाहरी वेशभूषा से लगा पाना संभव नहीं है। उसके चेहरे का नूर ही उसके अंदर के आनंद को प्रकट करता है। भगत की वाणी, भगत की सोच और भगत का जीवन संसार के लोगों से अलग और निराला होता है। यह भगत और भगवान के सुंदर रिश्ते पर आधारित होता है और यह सारे संसारिक रिश्तों से ऊपर उठकर होता है। इसी तरह आदरणीय बापा रामचंद्र जी सभी बाबा रामचंद्र जी ने भी किसी को भी रिश्ते की नज़र से नहीं देखा, किसी ने भी इनको रिश्ते की नज़र से नहीं देखा। सॉरी, पूजनीय बाबा रामचंद्र जी को किसी ने भी, चाहे परिवार के हों, चाहे महात्मा हों, चाहे उनके रिश्तेदार हों, किसी ने भी रिश्ते से उन्हें नहीं देखा। सिर्फ एक संत के रूप में सबने उनकी पूजा की। वो हमेशा सादगी पर जोर देते थे। जब शहंशाह जी ने बाबा रामचंद्र जी की ड्यूटी प्रचार की लगा दी तो वे अपनी धर्मपत्नी को कहने लगे, अब से हम सादा खा सकते हैं, सादा पहन सकते हैं, ये गुरु घर की माया है, इसको हजम करना बड़ा मुश्किल है। बाबा रामचंद्र जी अक्सर अपने विचारों में कहते थे, ब्रह्म ज्ञानी होए सो चेतन होए। ब्रह्म ज्ञानी बहुत अलर्ट होकर जीवन व्यतीत करता है, क्योंकि वह जानता है कि निरंकार मुझे हर पल देख रहा है। वो एक उदाहरण देते थे कि कोई आम आदमी गलती करे तो सजा माफ या कम हो सकती है, लेकिन यदि जज गलती करे तो माफ़ी नहीं मिलती, यानी कि न्यायाधीश गलती करे तो माफ़ी नहीं मिलती, क्योंकि जो जज होता है, न्यायाधीश होता है, इसको सारे कानून का पता होता है। इसी तरह ब्रह्म ज्ञानी जानता है कि निरंकार मुझे हर पल देख रहा है, फिर भी अगर ब्रह्म ज्ञानी गलती करे तो माफ़ी मिलनी मुश्किल होती है, क्योंकि कहा है, बख्श देता बख्श दे वरना किसी दा जोर नहीं, हर गुनाह बख्शिश से लारे, हर दफा कीता ना कर। स्पष्ट है कि हमारा पूरा ध्यान भक्ति की ओर होना चाहिए, ना कि किसी की निंदा बखीली करने में। अगर सतगुरु माता जी ने कहा है कि कुछ भी हो सिर्फ प्यार ही प्यार हो, तो हम यह बात केवल औरों को सुनाने में ना लग जाएं, बल्कि प्यार को उन पुरातन महात्माओं की तरह अपने जीवन में आने दें। सतगुरु माता जी के चरणों में यही अरदास है कि जैसे आप जी के संत गुरु दर पर भक्ति के उसूलों पर उसूलों पर चलते चलते अपना जीवन सुंदर ढंग से जी कर गए हैं, हम पर भी मेहर करना कि हम भी वैसा ही भक्ति भरा जीवन अंतिम श्वासों तक जी पाएं। साध संगत जी, ये विचार करते हुए दासी से बहुत सी गलतियां भी हुई होंगी, उन गलतियों के लिए आप जी क्षमा कर देना और सभी के लिए सतगुरु माता जी के चरणों से यही दासी आशीर्वाद मांगती है कि सच्चे पातशाह सबको सद्बुद्धि देना, सद्विचार देना, सदमार्ग देना, औखी घड़ी न देखन दे, अपना भी रस संभाले, हाथ दे राखे, श्वास श्वास प्रतिपाले। हे सच्चे पातशाह, किसी को भी कोई मुश्किल की घड़ी न दिखाना, सबके ऊपर अपना मेहर भरा हाथ रखना, सबके ऊपर मेहर भरी नजर रखना, सभी इसी तरह तन मन धन के सुख पाते हुए सेवा सिमरन सत्संग के रंग में अंतिम श्वास तक रंगते चले जाएं। यही अरदास है, यही कामना है, यही याचना है। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। बोलिए Satguru mata Sudiksha Savinder Hardev ji maharaj की जय। निरंकारी राजमाता गुरु बचन अवतार की जय। साध संगत जी प्रेम से कहना Dhan nirankar ji.